महाराष्ट सरकार द्वारा फिर वैपारियों पर मास की बंदिश का विरोध करते हुए वैपारियों की संगटना NVCC ने अपनी प्रतिक्री आबवेक्ट की है NVCC के अद्विन महारिया ने कहा है कि नियमों के मताबिक दुकान में अगर ग्रहाक हो या दुकानदार इन में से कोई भी मार्क्स नहीं पहने तो केवल दुकानदार पर 10,000 रुपे के जुर्माने की कारवाई होगी जो सरासर गलत है सरकार ने सरकारी कारेले में भी जाकर निरिक्षन करना चाहिए कि नियमों का पालन हो रहा है या नहीं कोरणा के समय वैपारियों ने काफी तरासरी जहली है और नियमों का पालन भी किया है और आगे भी करते रहेंगे ऐसा अशिन मेडिया कह रहे है मॉन्टर कलेक्टर माटम और मौनिसिबर कमिशनर साब में भी दिया है जिसमें कहा गया है किसी भी दुकान में अगर कोई व्यक्ति बगर मास लगाया है या बगर कोविड नियमों का पालग करते वे पाया गया तो उस दुकानदार को उस दुकानदार को दस हजार रुपे का जुर्मान आओंगा चाहे गराग भी यह एकदम सरासर गलत है इसके लिए हमने माने मुखे मंत्री जी को पत्र लिखके हमारा अब्जेक्शन भीजा है और इस पर पूरर विचार करने को कहा गया है दोस्तों यह जो बीमारी है यह अदमी से अदमी में फैलती है तो ऐसा नही जाएंगी तो यह नियम महां पर भी लागो होना चाहिए जैसे यहां दुकान दार जवाबदार है दसाजारों पर भरने के लिए तो वहां कौन दव जवाबदार रहेंगा इसका भी खुलासा होना चाहिए मैं पुना माने मुखे मंत्री जी से जो हमारे लाड़ने निता चाहिए और मैं चांता हूँ कि वह व्यापारियों की हित में हैं और वह इस पर पुर्णा विचार करके अपना निर्ने देंगे और साथ ही साथ मैं नापूर की जंता से भी निवेदन करता हूं कि आप अपने आपको वैक्सिन लगाई है और कोवीड नियमों का पालन पहले भी सार्व वव में वापारियों ने सरकार का शाषण ब्रशाषण का साथ दिया था आने वाले समें में भी अगर परिस्तिति कभी भगवान न करे खराब हो तो हम आपके सात्त देंगे लेकिन ये जो नियम आपने लाय है वैक्सिन लगे precisely और पालन का स्थ नहीं हो स